हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? A very good afternoon to all of you. I hope सारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे एंड बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। आज यार यहाँ पे हम एक स्पेशल इवेंट के लिए मिले हैं जिसमें मैं आपको कुछ बताऊंगी covid vaccine से रिलेटेड। I know हम बहुत सारे लोग जानते होंगे शायद इस vaccine के बारे में, बट बहुत सारे बच्चों को या बड़ों को, आपकी फैमिली को अभी भी इतना आइडिया नहीं है कि covid vaccine क्या है, किस तरीके से काम करती है। बच्चे कोविड बहुत ज़्यादा फैल गया है, ठीक है, और हम सभी इस प्रॉब्लम से बहुत आ, मुश्किलों के साथ निकल रहे हैं भाई। एंड डेफिनेटली I hope आप सबकी फैमिली सेफ रहे, आप बिल्कुल सेफ रहें। मेनी ऑफ you ऐसा होगा कि उनकी जो फैमिली के मेंबर्स uh, होंगे वो ज़रूर आओ you know जा रहे होंगे, फ्रंट लाइन वर्कर की तरह काम कर रहे होंगे। So that is very good and please हो सके तो जिसकी मर्जी मदद कीजिए whenever someone reaches to you. चलो कम ऑन यार, तो इस सेशन को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं, तो जल्दी जल्दी यहाँ पे सारे बच्चे आ जाएंगे, then we can start this session. भाई थोड़ा बहुत जानना चाहिए हमारी चीज़ें आसपास क्या हो रही हैं, सिर्फ बातें ही करना नहीं है आपका काम। आप स्टूडेंट्स हैं, आपने पढ़ा है, क्यों नहीं आप अपनी पढ़ाई को इस चीज़ों में लगाकर उसको सोचिए, उसको समझिए, और कोई अगर आपसे पूछे तो आप उन्हें बताएं। So from today's class, next time अगर आपसे कोई पूछेगा कि भाई ये covid vaccine का क्या चक्कर है, या क्या covid vaccine सच में असरदार है, क्या covid vaccine से कोई रिस्क तो नहीं, क्या इससे साइड इफेक्ट्स होते हैं, या अगर आपसे पूछे कि यार हमारे इंडिया में कौन कौन सी covid vaccine है, एक्चुअली तो बहुत टाइप की covid vaccine बनी है, या कोई आपसे पूछे कि क्या कोविड vaccination के बाद आप इन्फेक्ट कर सकते हैं किसी को या खुद इन्फेक्ट हो सकते हैं कोविड से, तो इन सब क्वेश्चंस के हम आज आंसर करेंगे। सो एवरी वन ऑफ you एक बार जल्दी से मुझे यहाँ पे बता देंगे who is here, then we can start the section. चलो भाई जल्दी जल्दी यहाँ पे आ जाएंगे। चलिए, so like you know covid positive after vaccination, अक्सर लोगों को ये डाउट है कि यार बहुत देखा गया है कि vaccination के बाद भी there are some amount of people जिनको दोबारा से कोविड हुआ है। तो जानते हैं भाई इस चीज़ के बारे में क्या है। सो, सबसे पहले किस किस को यहाँ पे ये पता है कि कितने टाइप की वैक्सीन्स होती हैं? Can anybody of you tell me कि vaccination का प्रोसीजर क्या होता है? कोई बताएगा भाई? देखिए क्लास को प्लीज इंटरैक्टिंग रखिए, ये जानना ज़रूरी है, और इसके बाद आप मुझसे कोई क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं इससे related, so we can keep it interacting, ठीक है? चलो बताओ यहाँ पे anybody of you who know what is vaccination and how does vaccination work? किसी को पता है?
नहीं पता। सो, क्या कर रहे हो भाई, यहाँ बातें कर रहे हो, हाँ ऐसे कैसे चलेगा भाई? चलो देखिए बेटा, vaccination हम हमेशा बचपन में हमने पढ़ा है कि हमारी बॉडी के अंदर वीक पैथोजन डाला जाता है या उसको, अ, मार करके पैथोजन डाला जाता है एंड उसके बाद हमारी बॉडी में उसके लिए एक मेमोरी बन जाती है कि भाई कोई तो आया था हमारी बॉडी में, कोई तो आया है and that is not a part of our body, but क्योंकि वो इनएक्टिवेटेड है, क्योंकि वो या तो डेड है, वो हमारी बॉडी को कोई हार्म कॉज नहीं कर पाता और इसीलिए हमारी बॉडी पे कोई नुकसान नहीं होता। बट हमें फायदा क्या है कि मेरी बॉडी को पता लग गया कि ये तो भाई कोई बाहर का बंदा है, उसके लिए वो बना लेता है एंटीबॉडीज एंड लाइफ में फिर जब भी वो पर्टिकुलर पैथोजन आपकी बॉडी में आएगा, हमारा इम्यून रिस्पॉन्स उसके लिए तैयार रहता है अपनी एंटीबॉडीज के साथ। यस, चलिए नाउ सिर्फ एक ही टाइप का वैक्सीन नहीं होता, there are many types of vaccines. और अगर मैं बात करूं कोविड की, so there are various type of covid vaccines. ठीक है, चलो सो यहाँ पे बेटा बहुत सारी टाइप की covid vaccine है। सबसे पहली बात की बात करती हूँ जो बहुत ही सिंपल है, जो मैंने जस्ट अभी आपको बताया कि हम अपनी बॉडी में इनएक्टिवेटेड या वीकेंड वायरस से वैक्सीन बनाते हैं। तो भाई जो असली का coronavirus है उसको इनएक्टिव कर दिया, उसको मार दिया और वो हमारी बॉडी में डाल दिया, तो मेरी बॉडी में उसके लिए एंटीबॉडी बन जाएगी। अब एंटीबॉडी बन गई, जब भी वो दोबारा आएगा तो उसको मारेगा भाई। बेटा दूसरा यहाँ पे होता है कि पूरी वायरस को ना डाल के मैं केवल कुछ प्रोटीन्स को ही यहाँ पे डालूं। यार आप लोगों ने यहाँ पे कुछ पढ़ा होगा अपनी इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में कि बेटा जो वायरसेस होते हैं उनके पास प्रोटीन होता है, तो जो उनका प्रोटीन है, जो उसका कोई स्पेशल फीचर है बॉडी का, जो उसमें पर्टिकुलरली होता है, अगर मैं उस प्रोटीन को हमारी बॉडी में डाल दूं तब भी बेटा मेरी बॉडी पहचान लेगी कि कोई बाहर का प्रोटीन है और उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाएगी। चलिए तीसरा मेथड बेटा होता है वायरल वेक्टर वैक्सीन। अब इस चीज को बिल्कुल ध्यान से सुनेगा, this is new for you people and ये आपको जानना जरूरी है। देखिए बेटा क्या होता है, मेरी बॉडी का पूरी इंफॉर्मेशन मेरे डीएनए में होती है। आप पढ़ चुके हैं, ट्वेल्थ वाले बच्चे ये चीज समझ पाएंगे। और वो सारी इंफॉर्मेशंस कैसे आगे भेजते हैं, एक सेट ऑफ इंटरेक्शन है, इंस्ट्रक्शन है कि भाई तुम ये काम करो, तुम्हें ये बनाना है, आ, कोई ये वाला एंजाइम इतना इतना बनाना है, इंसुलिन को इतना इतना बनाना है, ऐसे ऐसे ऐसे। ये बच्चे सारा क्या करते हैं, ये इंस्ट्रक्शन भेजते हैं in the form of mRNA. तो एमआरएनए कुछ नहीं है, डीएनए से सारी इंफॉर्मेशन एमआरएनए में कन्वर्ट होती है और वो एमआरएनए फिर बेटा प्रोटीन्स बनाता है। तो मेरी बॉडी में, आपकी बॉडी में जो भी चीज़ें हैं, आपकी आंखों का कलर, आपका कम्प्लेक्शन, आपके बाल, आपकी बॉडी के हार्मोन्स, आपकी बॉडी के एंजाइम्स, ये सारे इंफॉर्मेशन एमआरएनए के पास है और वो एमआरएनए प्रोटीन बना रहा है और वो प्रोटीन कितना बन रहा है, क्या बन रहा है, उसके जैसे आप दिख रहे हो। नाउ क्या किया गया है कि हमने एक ऐसा वायरस को लिया जो ज्यादा हार्मफुल नहीं हो, बिल्कुल हार्मफुल नहीं हो, और या तो उसको अनहार्मफुल बना दिया हो, हार्मलेस बना दिया हो। अब क्या किया, उसके अंदर ऐसे चेंजेस किए, उसके डीएनए में ऐसी गड़बड़ की कि वो कोविड जैसा वो प्रोटीन बनाने लगेगा। तो वायरल Vaccine वेक्टर में बेटा क्या होता है, it uses a genetically engineered virus. ये आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, अगर यहाँ पे कुछ ट्वेल्थ के बच्चे हैं, आपने बायोटेक में पढ़ा होगा कि एक हार्मलेस वायरस को यहाँ पे क्या किया, कोविड जैसा बनाने की कोशिश करी। तो हमने पूरा कोविड वायरस नहीं डाला, हमने एक नॉर्मल वायरस को लिया और उसमें कुछ वो चीज कोविड वायरस का वो डीएनए का पार्ट डाला, डाल दिया, वायरस में थोड़ा चेंज आ गया। जब चेंज आया तो वो बेटा हमारी बॉडी में अब वैसी चीजें बनाएगा जो वो पार्ट ऑफ डीएनए कोड कर रहा है। ठीक है ना। दूसरा तरीका ये है, we know DNA से बनती है कुछ इंस्ट्रक्शंस और वो इंस्ट्रक्शंस प्रोटीन बनाएंगे कि यार सीधा सीधा वो इंस्ट्रक्शंस ही डाल दो, क्यों किसी और वायरस को चेंज करके डालना, तो हमने एमआरएनए Vaccine कहते हैं। चलिए अब बेटा यहाँ पे देखिए, so now let's talk about India में कौन कौन सी वैक्सीन्स हैं। So there are various various vaccines. Pfizer है, हमारी इंडिया का भारत कंपनी है, then we have Johnson's. बेटा बहुत सारी कंपनीज में, मतलब इंडिया और इंडिया से बाहर इन लोगों ने काम किया और बहुत टाइप टाइप की वैक्सीन्स बनाई, जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया। इंडिया में there are two vaccines which are working. एक आपने कोवैक्सीन सुना होगा जो इंडियन Vaccine है, और एक बेटा आपने कोविशील्ड Vaccine सुना होगा। चलिए, कोवैक्सीन बेटा बिल्कुल ठीक वैसे ही पुरानी Vaccine की तरह काम करती है कि हमारी बॉडी में इनएक्टिवेटेड वायरस को डाल दिया। सो ये पूरा कोविड वायरस आपकी बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है। अब क्योंकि वो हार्मलेस है, क्योंकि वो इनएक्टिवेटेड है, तो वो बीमारी नहीं फैलाएगा, बट क्या करेगा, आपकी बॉडी में एक इम्यून रिस्पॉन्स बनाएगा एंड आपकी बॉडी में बनेंगे उसके लिए एंटीबॉडी। बॉडी में अब कभी भी जब असली का वायरस आएगा, the body will attack. Covishield बेटा अलग तरीके से काम करती है। तो ये वायरल वेक्टर वैक्सीन है जो मैंने आपको बताया। तो एक वायरस होता है जिसको हम अडीनो वायरस कहते हैं। इस अडीनो वायरस के अंदर वो सारी चीजें निकाल दी गई कि ये कोई वायरस डिजीज नहीं फैलाए। इस अडीनो वायरस में वो जेनेटिक मटेरियल डाला जो covid vaccine के अंदर है। पूरा नहीं डाला, पूरा जेनेटिक मटेरियल नहीं डाला, केवल कुछ पार्ट डाला बस। नाउ बेटा कोविड अगर आपने वायरस देखा होगा तो उसके ऐसे बहुत सारे सींग से निकले हुए हैं ना, तो यार वो क्या होता है, that is known as the spike protein. Covid के पास एक स्पाइक प्रोटीन होता है वहां पे present. So what will happen is, आज ये जो अडीनो वायरस है और ये बेटा मेरा कोविड का वायरस है, यहाँ देखो ये कैसा दिख रहा है। इसके कुछ पार्ट को अगर आप यहाँ पे देखेंगे, इसके कुछ पार्ट को इस अडीनो वायरस में डाला और ये अडीनो वायरस हमने अपनी बॉडी के अंदर डाला। सो, क्या डाला हमने बेटा, यहाँ पे कुछ जेनेटिक इंफॉर्मेशन इसके अंदर इंट्रोड्यूस करी ताकि अब ये वो वाला प्रोटीन बना पाए। तो बॉडी को लगेगा यार ये तो कोविड वाला प्रोटीन है शायद, और एंटीबॉडीज बन जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बेटा देखते हैं। Now the next question is, बहुत सारे बच्चों को ये दिमाग में आता होगा कि ma'am are these vaccine safe? क्या आपको लगता है ये वैक्सीन सेफ है? मैं आपसे पूछती हूँ, do you think, do you think these vaccine are safe बेटा? चलो बताइए मुझे भाई, यहाँ पे आप में से कितने बच्चों को ऐसा लगता है कि ये वैक्सीन सेफ है या सेफ नहीं है? हाँ चलो बताओ भाई, किसी को नहीं लगता? चलिए बहुत अच्छी बात है अगर आप सबको सेफ लगता है। See these are absolutely safe, ऐसा कुछ नहीं है कि ये आ, बहुत प्रॉब्लमेटिक है, हमारी बॉडी को ख़राब करेगी। देखिए वैक्सीन बना रहे हैं और लोगों में उनको लगाना है तो ऐसे ही नहीं बना करके जाएंगे, पूरा एक प्रॉपर तरीका होता है, इतना टाइम लगता है वैक्सीन को डेवलप करने में। Then बेटा उसकी काफ़ी सारी टेस्टिंग होती है, टेस्टिंग होने के बाद उसके क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं एंड then उसके बाद गवर्नमेंट से प्रॉपर अप्रूवल लिया जाता है। आफ्टर ट्रायल लोगों में अप्रूवल लेने के बाद उसके बाद फाइनली तब जा कर के आगे जा कर के वो भेजी जाएंगी, बट आफ्टर क्वालिटी रिव्यू, भाई कैसी बनी है, ठीक बनी है कि नहीं बनी, तो ये सारी चीज़ें हो गई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बेटा यहाँ पे आ, आपने देखा होगा ये जो दोनों ही वैक्सीन्स हैं, the Covishield vaccine and the Covaxin, ये दो वैक्सीन्स बेटा दोनों की दो दो डो, डोजेस लगती हैं, यस और नो?
चलिए, अब आप सोचते होंगे भाई ये दो डोजेस क्यों है, तो इट इज़ वेरी सिंपल। पहली डोज बेटा इसीलिए होती है ताकि वो आपकी बॉडी में अब वो चीज़ आ गई भाई, आपकी बॉडी कुछ समय ले गई एंड then आपकी बॉडी उसके लिए मेमोरी सेल्स बनाएगी। मेमोरी सेल्स बनाया मतलब ये भाई कोई चीज़ आई है उसके लिए एंटीबॉडी बनाई और पूरा ध्यान रखा कि अगली बार ये ना आए। सेकेंड डोज हम इसीलिए डालते हैं कि ये देखें कि हमारी बॉडी में जो पहला मेमोरी सेल्स हैं वो सही से बने हैं कि नहीं, that is effective और नॉट। ऑब्वियसली अब जब आप सेकेंड डोज डाल रहे हैं तो फिर से आप वायरस का कुछ कंटेंट डाल रहे हैं ना, तो हमारी बॉडी में और उसके प्रति रिस्पॉन्स आता है और मेमोरी सेल्स बनती हैं ताकि बाद में और एंटीबॉडीज और इफेक्टिव एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बेटा यहाँ पे अब आता है, आप में से बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, आपके कुछ पेरेंट्स या आपने देखा होगा आपका चाचा चाची, टीचर्स एंड ऑल, इन लोगों ने Vaccine लगाया होगा। लगाया है कि नहीं? और नहीं लगाया तो प्लीज़ उनका जाकर के रजिस्ट्रेशन कीजिए बेटा, Vaccine लगवाइए जल्दी जल्दी, ठीक है। तो why these vaccines are important that we know, but there are certain signs and symptoms जो इस Vaccine के बाद आती हैं। कुछ ऐसे साइड इफेक्ट्स होते हैं आ, जो अक्सर लोग डरते हैं, बट ऐसा कोई भी मेजर साइड, मेजर इसका you know side effect नहीं है। It is very normal. देखिए क्या होता है जब आपकी बॉडी में Vaccine डाला जाता है, सो your body अभी बहुत अंडर प्रेशर में है भाई, है ना। उसको बहुत ज़्यादा काम करना है, उसको एंटीबॉडीज बनानी है, मेमोरी सेल्स बनाने हैं, बहुत सारा काम करना है, थोड़ा सा हमारी बॉडी में वीकनेस आ जाती है। सो, उसी वजह से हमें कुछ चीज़ें होती हैं जैसे कि हेडेक्स रहेंगे, सर में दर्द होगा, या ये तो आपको पता ही है भाई जहाँ पे Vaccine लगी तो अपर आर्म में लगा है तो उस एरिया में थोड़ा सा पेन होता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है। माइल्ड फीवर भी रहता है कईयों को, थोड़ा सा फ्लू लाइक सिम्टम्स भी आया है, cold, cough and all, body में पेन आना, थोड़ा फीवर आना, ये सब भी आया है, एंड थोड़ा सा इरिटेशन भी होता है, ठीक है। चलो तो ये सारी चीज़ें हैं, but soon it gets over. एक दो दिन में कुछ लोगों को हो सकता है एक हफ्ते तक रहे, बट उसके बाद वो ठीक हो जाते हैं। And now the body is ready. चलिए नाउ बेटा, अब the question is, can we get infected after vaccination? क्या हम vaccination करने के बाद इन्फेक्ट हो सकते हैं? ये आप मुझे बताइए। चलो बताओ भाई, मैंने Vaccine लगवा ली, अभी क्या मुझे दोबारा कोविड हो जाएगा? तो देखिए बेटा, आ, ये इसका आंसर हाँ हो सकता है और हाँ नहीं भी हो सकता, but the chances are very very less. बेटा रिसेंट एक आर्टिकल आया था इंडिया टुडे में, अगर आप देखेंगे पूरा एक उन्होंने पिक्चर शो किया था, स्टैटिस्टिक्स शो किए थे कि कितने लोगों की Vaccine हो चुकी हैं और उनके बाद वो इन्फेक्ट हुए हैं। So if I talk about Covaxin, बेटा 93 लाख के अराउंड फर्स्ट डोज लग चुका है, बट उसके बाद भी 4000 के आसपास लोग पॉजिटिव हुए हैं। सेकेंड डोज के बाद देखा जाए तो 600 लोगों के आसपास यहाँ पे लोग पॉजिटिव हुए हैं। तो अगर मैं इसका रेट देखूं दोबारा होने का, so that is nearly 0.04%। अगर मैं कोविशील्ड वैक्सीन की बात करती हूँ, सो ये बेटा पहली और दूसरी डोज के बाद 0.02 टू 0.03 का रखता है रेशो कि हाँ भाई इतना परसेंटेज लोगों में देखा गया है कि इन्हें दोबारा से कोविड हो गया है। But the reason is what I tell you बेटा, हमारी बॉडी के अंदर जो भी चाहे डायरेक्ट वायरस डाला है या वायरस को मॉडिफाई करके डाला है, so what is happening is हमारी बॉडी में बहुत ही स्मॉल अमाउंट डाली गई है और ये छोटी सी अमाउंट डेफिनेटली बेटा थोड़ा टाइम लेगी हमारी बॉडी में रिस्पॉन्स बनाने के लिए। सो, हो सकता है कुछ दिन या कुछ हफ्ते भी लग जाएं हमारी बॉडीज में एंटीबॉडीज बनने के लिए। नाउ अब अगर आप इन्फेक्ट हो गए तो इसके दो रीजंस हो सकते हैं। रीजन नंबर वन इज, अगर आपकी बॉडी में अभी एंटीबॉडीज बनने का प्रोसीजर चल रहा है, अगर अभी तक वो नहीं बनी है, हो सकता है उस दौरान बेटा आप, आप आपके बॉडी के अंदर वो आ गया, ठीक है, ये हो सकता है, कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। दूसरा बेटा ये है कि आप आज vaccination लगाने गए और 10 दिन बाद आपको कोविड के सिम्टम्स आ गए। अब आप बोलोगे यार मुझे कोविड कैसे हो गया, मैंने तो vaccination लगाया है। हो सकता है उस 10वें दिन से पहले 7वें 8वें 9वें दिन बेटा आप इन्फेक्ट हो गए हो, तो इसीलिए आपको थोड़े से लेट सिम्टम्स आ रहे हैं। So these are the chances जिसकी वजह से यहाँ पे ये हो सकता है। Now the point is, अब भाई खुद बीमार हो जाएं फाइन, बट दूसरों को बीमारी नहीं फैलानी, that is the thing we need to do. तो क्या हम कैरियर हो सकते हैं कि नहीं, that is very important. क्या हम कैरी कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं इन्फेक्शन को? So yes, the answer is absolutely yes. बेटा देखिए होता क्या है, मेरी बॉडी के अंदर अगर vaccination चल रही है तो एंटीबॉडीज बनने में टाइम लगता है। सो, मेरी बॉडी अभी स्टिल रेडी नहीं है उससे फाइट करने के। अगर उस बीच ये हो जाएगा सो मुझे कोविड हो सकता है, सो मैं वो फैला भी सकती हूँ। दूसरी चीज बेटा, कुछ साइंटिस्ट ने ऐसा भी ऑब्जर्व किया है कि हो सकता है लोग वैक्सीनेटेड हो गए, उनकी बॉडी में अब प्रॉपर एंटीबॉडीज बन चुकी हैं और अब कोविड का वायरस आया।
उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, बॉडी ने इम्यून रिस्पॉन्स दिखाया, बट वो कैरी तो कर रहा है, वो किसी को ट्रांसफर तो कर सकता है। So that is the thing कि हम डेफिनेटली ट्रांसफर कर सकते हैं। So please then for that we need to be very very careful. हमको बेटा कोविड का प्रोटोकॉल फॉलो करना ही होगा। अब ये वही सारी बातें हैं जो आप बहुत पहले से पिछले साल से सुन रहे हो, अब उसको एक्चुअल में बहुत हाई लेवल पे अपनाने की ज़रूरत है। This is my humble request to you. अगर आप मास्क पहनते हैं, do not wear such mask that are loose, कोई फायदा नहीं होगा। Wear proper mask. कुछ लोग डबल मास्किंग भी कर रहे हैं। बेटा हेल्दी रहे, क्लीन रहे, डिसइंफेक्टेंट करते रहिए। इवन अगर किसी को कोविड हो चुका है आपकी फैमिली में, please ask him to be clean and उसको अपना आसपास का एरिया को क्लीन एंड डिसइंफेक्टेंट रखना है। Social distances like we all know, and अगर आप कोशिश करें मैक्सिमम पिकअप एंड डिलीवरी की, सो डेफिनेटली बेटा we all together can do it. What we need to do is stay home, stay healthy. Now एक क्वेश्चन है भाई मेरा आपसे और फिर आपका मेरे से जो हो आप बताइए। एक छोटा सा डिस्कशन करते हैं। यार आप में से कितने लोगों को लगता है, आपने देखा होगा कि भाई कहाँ इतने सारे केसेस पहुंच गए थे, लाख में केसेस पहुंच गए थे। Then बेटा उसके बाद केसेस, भाई मैं एक, एक स्टेट की बात कर रही हूँ कि चलो भाई नब्बे अस्सी हजार हो गए। एक टाइम आया पूरा जब साल निकल गया कि ये केसेस कुछ चौदह पंद्रह हजार रह गए, है ना। तो अभी क्या हुआ, लोग थोड़ा सा नॉर्मल हो गए कि ठीक है भाई केसेस कम हो रहे हैं। बट now suddenly cases बेटा तीन लाख तक हो चुके हैं। Can you give me a reason, can we discuss कि ये क्यों हुआ है? I want to know कि क्यों भाई आप लोगों को लगता है ऐसा हो रहा है। हर जनरेशन का भाई अलग कॉन्सेप्ट होगा, हर किसी की अलग मस्तियां, अलग घूमना, अलग फिरना। क्यों आपके दोस्तों या आपको हुआ हो, आपको क्यों लगता है, what is the main reason? चलिए, किसी को लगता है, देखिए क्यों इतना ज्यादा फैल गया है। The reason being कि आपने देखा है कि लोग बहुत ज्यादा नॉर्मलाइज कर लिया था, लोगों को डर भाग गया था एक तरीके से, बिल्कुल बेटा डर भाग चुका था। एंड एग्जैक्टली कुछ लोग तो अभी तक, वेरी गुड बेटा शिव, कुछ लोग तो अभी तक अवेयर भी नहीं थे ठीक से डिजीज के, और उनको अब भारी डिजीज के बारे में पता लग रहा है। तो उनको तो भाई बहुत सारी चीजों के बारे में पता ही नहीं था। बट now सी, अब जिनको नहीं पता था उनको तो पता लग गया, एंड जो लोग बहुत ही रिलैक्स थे अभी उनको भी थोड़ा सा डर लग गया है, ठीक है ना। What happen is, लोग बहुत ज्यादा नॉर्मल हो गए और आपने देखा है ऐसे इंस्टेंसेस भी हुए हैं, गवर्नमेंट की रैलीज निकली हैं और कितने सारे भाई मेले हुए हैं, ऐसी गैदरिंग्स हुई हैं जहां पे भर भर के लोग गए हैं।
And what happen, Covid फैल गया। अनदर रीजन इज बेटा, हम ये कहते भी हैं, आप में से कुछ लोग कहते भी होंगे, हम आपके टीचर्स आपको डेली आकर के पढ़ाते हैं, बीइंग कोविड सिचुएशन तब से पढ़ा रहे हैं जब से कोविड शुरू हुआ है। मुझे खुद भी कोविड हुआ है, आपके बहुत सारे टीचर्स को भी हुआ है, we are now vaccinated also. But let me tell you कि होता है, इवन इफ यू टेक बहुत सारी प्रिकॉशंस, भाई अगर हुआ कैसे ना कैसे इन्फेक्टेड हुए तो भाई चांसेस है और आपको कोविड हो गया ना हो गया। So our what body is weak. अभी हमारी बॉडी ने इतनी अच्छे से लड़ा भी नहीं। हम कितने लोग कहते हैं कि यार मुझे तो लगता है मुझे ना होके ठीक भी हो गया होगा, मुझे सिम्टम्स आए ही नहीं। So that what happen is, बहुत सारे लोगों में हुआ और हमारी बॉडी अभी वीक थी एंड नाउ ये म्यूटेंट वायरस आ गया। तो बेटा our body was not ready at all और रिकवर हुई भी नहीं थी ठीक से, and this thing has happened, तो ये ऐसे हुआ और फैल गया। So the point is, my point is, there is only one way which we can stop this disease. ये सब तो करना ही है, स्टे होम स्टे हेल्दी बेटा, ये तो करना है, ये पुरानी ये सारी वही बातें हैं जो आपको अब अपनानी है। Now please get vaccinated. आप घर के अंदर भी रहते हैं, स्टिल प्लीज गेट वैक्सीनेटेड। एक कंट्री है वहाँ पे 60% लोगों को वैक्सीनेटेड लग गया है एंड उसको मास्क फ्री अनाउंस कर दिया गया है। So now you can see vaccination is the only solution government can think of. Vaccination कराइए जल्द से जल्द, हर चीज करवाइए, ठीक है। चलिए पूछिए बेटा, चलिए किसी को कोई डाउट बेटा? यस, देखिए बहुत सारी रीजंस होते हैं, आ, बहुत सारे ऐसे बीमारियां हैं और डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि किस तरीके से vaccination लगाई जाए। वैक्सीन्स को बनाया ही इस तरीके से जाता है कि कोई किसी दूसरी बीमारी के साथ वो साइड इफेक्ट ना करे। सो, भाई किसी को कोई क्रॉनिक डिजीज है, definitely they can apply, they can go for vaccination और डॉक्टर उनको एडवाइस कर देंगे कि क्या सही टाइम रहेगा उनको वैक्सीन अप्लाई करने का। और दूसरी uh, uh, चीज़ कि उनको उस वैक्सीनेशन के दौरान अपनी जो चलती आई मेडिकेशंस हैं उनको कितना फॉलो करना है, so that you can consult your doctor. Alright, चलिए तो मिलते हैं भाई, आज के लिए इतना ही। So bye bye and thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट टाइम और ऐसे ही कुछ चीज़ें जानने के लिए मिलते रहेंगे। चलिए बाय बाय।